कृपया ध्यान रखें कि इस चैनल में सभी की सभी जो जानकारी है वो शैक्षिक और सूचनात्मक उद्देश्यों के लिए है। इस YouTube Channel में प्राप्त किसी भी जानकारी को वित्तीय सलाह, कानूनी सलाह या तो व्यक्तिगत सलाह के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए।
जय हिंद दोस्तों, हम लोगों ने दो तीन दिन पहले ही रिपल के बारे में एक पॉजिटिव न्यूज़ देखा था कि एसएससी जो है वो अब रिपल को टांग नहीं अड़ाएगा। बड़े-बड़े मीडिया हाउस ने कवर किया था, बट हमने ये नहीं देखा था कि एसएससी ने कंफर्म किया है या नहीं किया है। ओनली फॉर हम लोगों ने न्यूज़ देख के पता किया कि अब जो एसएससी है वो रिपल को टांग नहीं अड़ाएगा। बट कल की अपडेट के बारे में देखेंगे, ताज़ा खबर के बारे में। अमेरिका की तरफ से अगेन एसएससी ने एक डिमांड किया है रिपल लैब्स को कि आपको $770 मिलियन डॉलर का जो जुर्माना है, सेटलमेंट है, पे करना पड़ेगा। रीजन बताया है कि आप लोगों ने अमेरिका के अंदर ये जो फेडरल सिक्योरिटी लॉज है उसको वायलेट किया है। यहाँ पर इसको कवर किया गया है Crypto लो यूएस टीवी के अंदर, Crypto लो यूएस टीवी के अंदर इसको कवर किया गया है बड़े-बड़े एक्सपर्ट लोगों ने। अब ये रहे एक्सपर्ट, जोहन इसका नेम है, एक ऑथर भी है, आप शायद जानते होंगे क्योंकि इसका काफ़ी बड़ा नेम है। इसने यहाँ पर क्लियर कट कहा है कि एसएससी चाहता है रिपल से $770 मिलियन डॉलर का जुर्माना। बट जोहन ने ये भी कहा है कि जुर्माना क्यों चाहता है, एसएससी इसके पीछे क्यों पड़ा हुआ है पहले से। तो यहाँ पर इन लोगों ने, एक्सपर्ट ने Explain भी किया हुआ है कि इन लोगों ने जो प्रीवियस कुछ ट्रांजैक्शन किए थे, आईसीओ वगैरह में टोकन बेचे थे, उसको अनरजिस्टर्ड सिक्योरिटीज कहा जाता है, क्योंकि पब्लिक को उन लोगों ने टोकन बेचा और फिर रिपल लैब्स के पास कितने टोकन है कंफर्म नहीं हो पा रहा था, कितने लोगों के पास, किस लोगों के पास कितने टोकन है। पब्लिक खरीद रही बट सामने से वो लोग ड्रॉप कर रहे हैं, वो अनलीगल कहलाता है। तो ऐसे बार बार एसएससी कहता है और इसलिए $770 मिलियन डॉलर का जुर्माना लगाया है। अब इसमें कितनी सच्चाई है, एक्सपर्ट ने ये कहा कि रिपल में ऐसा कुछ भी नहीं है, अनरजिस्टर्ड सिक्योरिटीज़ नहीं है। ये जो सेलिंग के बारे में है यही बात हुआ था, ये जो ट्रांजैक्शन क्वालिफाई हुए थे उस पहले एसेट को सेल किया गया था, ये चीज़ें सभी डिक्लेयर हुई। आप जब समझदार है आप समझ सकते हैं कि आईसीओ वगैरह आते हैं, ये बड़े कोइन को पकड़ा है, बाकी छोटे मोटे कोइन को काफ़ी सारे ऐसे कर रहे हैं, आईसीओ लाते हैं, लोग खरीदते हैं। आपको ही पता होगा, काफ़ी एक्सपीरियंस लिया होगा कि प्राइवेट सेलिंग से टोकन खरीदा और फिर टोकन काफ़ी ड्रॉप हो गया, तो वो होता है अनरजिस्टर्ड सिक्योरिटीज़, क्योंकि वो टोकन आपको कम मिलता है और बड़े-बड़े लोग अपने पास काफ़ी ज़्यादा फ्री के अंदर टोकन रखते हैं जिसने टोकन बनाया है। आप आईसीओ में पार्टिसिपेट करोगे, आप काफ़ी सारा फंडिंग करोगे, बट वो टोकन काफ़ी नीचे लिस्टिंग होता है या तो तुरंत ड्रॉप किया जाता है और आपको अपना लगाया हुआ पैसा भी वापस नहीं मिलता है। तो सिंपल रिपल केस के अंदर भी यही है कि हिस्ट्री के अंदर इन लोगों ने आईसीओ वगैरह लाए थे और कुछ टोकन सेल किया था अनरजिस्टर्ड सिक्योरिटीज़ के रूप में, रजिस्टर सिक्योरिटीज नहीं था। अब यहाँ पे एक्सपर्ट का ऐसा कहना है कि रिपल को ये $770 मिलियन डॉलर का जो कटिंग है ये जो जुर्माना है वो पे नहीं करना पड़ेगा। इस बंदे को बिलीव है रिपल के ऊपर कि रिपल का यूज़ केस आप देखेगा, अगर रिपल में ऐसा कुछ होता तो 2013 के अंदर रिपल कभी बैंकों के इश्यू है उसका सोल्यूशन नहीं करता। काफ़ी सारे बैंकों के जो इश्यूज चलते हैं उसका सोल्यूशन के लिए रिपल काम आता था। 2014 के अंदर डिसेंट्रलाइज पेमेंट सिस्टम के अंदर सबसे ज़्यादा यूज़ केस रिपल का किया गया। ऐसे तो काफ़ी सारे यूज़ केस बढ़ते गए। अभी Crypto इंडस्ट्री के अंदर बैंकिंग सिस्टम के अंदर कोई कोइन का यूज़ सबसे ज़्यादा होता हो तो वो है रिपल। पेमेंट के रूप में, क्रॉस बॉर्डर पेमेंट के रूप में भी सबसे ज़्यादा कोई कोइन का यूज़ होता हो तो वो भी है रिपल। तो रिपल के ऊपर इस एक्सपर्ट को काफ़ी ज़्यादा बिलीव है कि अभी ये $770 मिलियन डॉलर का जो जुर्माना की बात हो रही है वो रिपल को पे नहीं करना पड़ेगा, अगेन वो केस विन कर जाएगा। अभी तो कहा है कि इसका जुर्माना की मांग की है, अभी फाइनल नहीं, अभी ये कोर्ट के हाथ में है। बाकी आगे हम देखते हैं कि क्या पेनल्टी इसको पे करना पड़ सकता है या तो नहीं करना पड़ सकता है। आप मुझे कमेंट के अंदर बता। तो यहाँ पे डरने वाली कोई बात नहीं है, रेगुलेटर्स ने ओनली ये $770 मिलियन डॉलर की पेनल्टी की मांग की है और वो कोर्ट क्या कहता है वो देखना वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो न्यूज़ अपडेट है ताइवान की तरफ से आता है। ताइवान ने एक Crypto बिल है पार्लियामेंट के अंदर इंट्रोड्यूस किया है कि Crypto जो कस्टमर्स है Crypto इंडस्ट्री के अंदर बेटर से बेटर प्रोटेक्शन मिलना चाहिए। जो हम खरीदते हैं बेचते हैं, अगर कुछ प्रॉब्लम होता है तो उसके लिए हमारे लिए प्रोटेक्शन होना चाहिए, फिलहाल हमारे लिए नहीं है। मान लीजिए कि हमारे साथ कोई स्कैम हो रहा है, कोई एक्सचेंज के अंदर स्कैम हो रहा है, तो हमें कुछ भी प्रोटेक्शन नहीं मिलता है। अभी जो इंडिया के अंदर आया था ओनली टैक्स लगा है, रेगुलेशन नहीं हुआ है। हमारे साथ कुछ गलत होगा तो हमारा कुछ नहीं हो सकता है। ज़्यादा से ज़्यादा देखेंगे तो केस बेस कर सकते हैं, एफआईआर वगैरह कर सकते हैं, बट कुछ होगा नहीं आगे जाके, क्योंकि Crypto के अंदर आपको ही पता है कि कोई स्कैम कर जाता है, वो डिसेंट्रलाइज है और रूल्स रेगुलेशन तो है नहीं, तो हमारा फंड तो वापस नहीं आ सकता है। तो इसीलिए यहाँ पर ताइवान ने एक बिल को इंट्रोड्यूस किया है पार्लियामेंट के अंदर और कस्टमर्स को प्रोटेक्शन मिलने के लिए और ये प्रॉपर्टी जो सुपरवाइज करने के लिए इस इंडस्ट्री के अंदर। अब यहाँ पर बिल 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 तो काफ़ी सारा हो रहा है, बट मुझे ऐसा लगता है कि 2024 एंड 2025 के अंदर दिसंबर महीना, मतलब 24 एंड 25 के बीच में प्रॉपर रेगुलेशन आ सकता है, क्योंकि अब धीरे धीरे सभी कंट्री बिल के बारे में बातें कर रहे हैं। ऐसे तो पहले से होता आ रहा है, 17 18 19 20 चलता गया, पहले बैन की बातें होती थी, कभी रेगुलेशन कभी बिल। तो 24 एंड 25 बड़े बड़े एक्सपर्टों का ऐसा कहना है कि 24 एंड 25 एंड तक यहाँ पर रेगुलेशन Crypto के अंदर प्रॉपरली आ सकता है। तो ये थे आज के न्यूज़ अपडेट। लास्ट में छोटा सा बिटकॉइन को देख लेते हैं अपडेट। लास्ट में यहाँ पर हम बिटकॉइन के बारे में बात करेंगे, जो कि हमने प्रीवियस वीडियो के अंदर कुछ बातें की थी। दो तीन दिनों से बिटकॉइन का एनालिसिस भी नहीं किया हुआ है। लोगों ने वहाँ पर काफ़ी पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया है। 99.5% लोगों ने पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया है। ऐसे देखेंगे 100% है, बट 0.05% ऐसे लोग हैं कि वो कुछ नेगेटिव बोल सकते हैं, बाकी सभी के सभी हमारे लिए पॉजिटिव है। काफ़ी खुशी की बात है। और अब बिटकॉइन के बारे में बात करेंगे तो बिटकॉइन का प्राइस थर्टी फोर थाउज़ेंड डॉलर के ऊपर ट्रेड कर रहा है। एज ए शॉर्ट टर्म चार आवर्स टाइम फ्रेम के अंदर देखेंगे, वन साइड एनालिसिस करेंगे, बाकी आपको तीन बार खुद जांच करने की ज़रूरत है। बीटीसी एक हाई मारा है आखिर में पैंतीस हज़ार डॉलर के आसपास। बीटीसी ने पैंतीस हज़ार डॉलर के आसपास हाई मारा, थोड़ा रिजेक्ट हुआ, अगेन ट्राई किया, प्रीवियस हाई को नहीं तोड़ा और थोड़ा सा नीचे रहा पैंतीस हज़ार दो सौ। पहला जो हाई था वो पैंतीस तीन सौ चार सौ के आसपास था और फ्यूचर्स कॉन्ट्रैक्ट के अंदर काफ़ी सारे एक्सचेंजों के अंदर छत्तीस हज़ार डॉलर के आसपास बिटकॉइन का प्राइस हमें देखने को मिला है। अब यहाँ पे सिंपल बातें करते हैं, आप अभी इसको देखते जाओ, यहाँ पर ना लॉन्ग करो ना शॉर्ट करो, बाकी आपके अकॉर्डिंग अकॉर्डिंग कोई ट्रेड बन रहा है तो कीजिएगा। बाकी एवरेज एक बार अगेन यहाँ पर ट्राई करने दो। जो पहला हाई था पैंतीस हज़ार तीन सौ चार सौ वाला, पैंतीस से शुरू हो जाइए, शॉर्ट पोजीशन ओपन यहाँ पर कर सकते हैं। दो ट्राई किया है, मुझे लगता है कि अभी तीसरी ट्राई भी ऐसे फेल ही होने वाले हैं। पैंतीस हज़ार पहला पार्ट, पैंतीस हज़ार चार सौ के आसपास दूसरा पार्ट, बाकी दो तीन पार्ट के अंदर शॉर्ट पोजीशन ओपन करना है और आप अपने हिसाब से जितना रिस्क लेना चाहें, मतलब कि रिस्क मैक्सिमम ट्वेंटी परसेंट होता है, उसके अकॉर्डिंग आपको ऐसे लगाना है। अब मैं प्रॉपर यहाँ पर एसएल नहीं दे रहा हूँ, वो आपके हिसाब से लगाना है, मैं दिशा दे रहा हूँ। अभी लॉन्ग शॉर्ट कुछ मत कीजिए। मार्केट यहाँ पे अगेन आती है, मुझे लगता है कि एक बार ट्राई करेगी तो वहाँ पे शॉर्ट पोजीशन ओपन करना है, पैंतीस से शुरू होना है, पैंतीस दो सौ चार सौ के आसपास से, और एक लोवेस्ट लेवरेज के साथ और एक स्मॉल एसएल लगाना है। टारगेट देखने हैं, यहाँ से अगेन एक बार वीक मारेगा, प्रीवियस हाई, ये पहला हाई है उसको तोड़ेगा, फिर अगेन जो मार्केट गिरेगी आसानी से तैंतीस और बत्तीस हज़ार डॉलर का एरिया है वो हिट हो जाएगा। पहला तैंतीस हज़ार कंप्लीट, दूसरा एरिया बत्तीस हज़ार डॉलर के आसपास आसानी से मार्केट यहाँ पे रिजेक्ट होके आने की पॉसिबिलिटी है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ऐसे ही कंटेंट हम बनाते रहते हैं।